Hello everyone, good morning to all of you. Welcome to logicpathshala. आज के इस वीडियो में हम कवर करेंगे एट्थ ऑफ अप्रैल के इंपॉर्टेंट current affairs के क्वेश्चंस। फ्रेंड, इस वीडियो का PDF आप लोग को मिल जाएगा टेलीग्राम ग्रुप से, जिसका कि लिंक आपको दिया गया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो आप वहां से ज्वाइन कर सकते हैं टेलीग्राम ग्रुप को और वहां से आपको सभी वीडियोज़ की जो PDF फाइल है वो ईजिली आपको मिल जाएंगी। तो चलिए इस इंपॉर्टेंट सेशन को हम शुरू करते हैं एक मोटिवेशन कोट से। Life has got all those twists and turns, you have got to hold on tight and off you go. देखिए लाइफ में बहुत सारे ट्विस्ट आते हैं, बहुत सारे टर्न्स आते हैं, कई बार बहुत प्रॉब्लम्स आती हैं, कई बार ऐसे सिचुएशंस भी आ जाते हैं कि हमें समझ ही नहीं आता कि उस सिचुएशन में करना क्या है। बट ये तो लाइफ का एक पार्ट है, आपको एकदम टाइटली होल्ड करना है, मतलब आपको अपने ऊपर अप, अपने आप को इस तरीके से रखना है कि वो जो भी कोई भी सिचुएशन आए ना, देखिए वो सिचुएशन पास हो जाएगी, लेकिन आपको उसके लिए तैयार रहना है, उसका सामना भी करना है और देखिएगा उस सिचुएशन बहुत ईजिली आपकी लाइफ से चली जाएगी और बहुत अच्छी अच्छी, अ, न्यूज़ या बहुत खुशियाँ, अ, भरी जो भी, अ, लाइफ है वो आपके लिए तैयार रहेगी हमेशा। तो इसलिए हमेशा कभी घबराएं ना किसी भी सिचुएशन से। तो चलिए शुरू करते हैं क्लास को। पहला क्वेश्चन देखिए, which edition of India Kyrgyzstan joint special forces exercise जिसका नाम है खंजर 2022 हेल्ड। आप सभी को पता होगा कि जो एक्सरसाइज है ये शुरू हुई थी 25 मार्च को। अभी ये न्यूज़ में इसलिए रही है क्योंकि इस एक्सरसाइज का समापन हुआ, यानी समा-, ये एक्सरसाइज एंड हुई है, इसलिए हमें ध्यान रखना है। इसका इस बार जो एडिशन हुआ है वो ये नाइन्थ एडिशन हुआ था। क्वेश्चन ये भी पूछ सकते थे कि कहाँ किस किस के बीच में ये एक्सरसाइज हुई है, तो इंडिया और किर्गिस्तान के बीच में, अ, ये जो एक्सरसाइज है वो हुई। और कहाँ पे हुई ये भी ध्यान रखो, हिमाचल प्रदेश में एक जगह है बकलो, वहाँ पे स्पेशल फोर्सेस ट्रेनिंग स्कूल है जहाँ पे इस एक्सरसाइज को कंडक्ट कराया गया। अब ये एक्सरसाइज देखिए दोनों देशों के बीच में हुई, ताकि अगर मान लीजिए कोई भी अच-, अचानक से कोई ख़तरा आ जाए, कोई ऐसी मुसीबत आ जाए, तो उसके लिए पहले से ही प्रैक्टिस करके, पहले से ऐसी टेक्निक तैयार करके रखना, रखना, रख, रखें, तो इसके ऊपर पूरा का पूरा फोकस किया गया। किर्गिस्तान की बात करते हैं तो कैपिटल है यहाँ की बिश्केक, करेंसी है किर्गिस्तानी सोम और यहाँ पे प्रेसिडेंट है इस टाइम पे सदर जापरोव। अब देखिए कुछ और एक्सरसाइज की बात करेंगे क्योंकि देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इस पे काफ़ी वीडियोस भी आप लोगों को ऑलरेडी प्रोवाइड की गई हैं। अगर आपने नहीं देखी हो तो करंट अफेयर टॉपिक्स नाम से एक playlist है, उसमें जितने भी current affairs के टॉपिक्स हैं ना वो सारी वीडियो आपको इसमें मिल जाएंगी। इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी दिया हुआ है, वहाँ से भी देख सकते हैं। देखिए अभी हाल ही में वरुण एक्सरसाइज हुई है जो कि इंडिया और फ्रांस की नेवी के बीच में हुई। ये इसका ट्वेंटीथ एडिशन हुआ था और ये इसको कर, कंडक्ट कराया गया था अरेबियन सी में। इसके अलावा देखिए यूनाइटेड स्टेट्स की मिलिट्री और फिलीपींस की मिलिट्री के बीच में बलिकतान नाम से एक्सरसाइज हुई थी।
नेक्स्ट देखिए एक्स धर्म गार्डियन एक्सरसाइज जो इंडिया और जापान के बीच में कंडक्ट कराई गई कर्नाटका में, कौन सा एडिशन था इसका? तीसरा एडिशन था। तो इस तरीके से हमें एक्सरसाइज से क्वेश्चन ध्यान रखनी है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन में पूछा गया है, देखिए Alexander Vucic has been re elected as a president of which country. हाल ही में किस देश के राष्ट्रपति के रूप में इन्हें फिर से चुना गया है? कंट्री हो जाएगी देखिए यहाँ पे Serbia is the right answer. Question थोड़ा सा उल्टा करके भी पूछा जा सकता है कि सर्बिया के भी हाल ही में राष्ट्रपति के रूप में किसे चुना गया, तो आपका आंसर तब क्या हो जाएगा? अलेक्जेंडर वुसिक। तो इस तरीके से दोनों तरीके से आपको ध्यान रखना है। अब मैं आपको इसमें एक ट्रिक बता देती हूँ, देखो बहुत ईजी ट्रिक है। अलेक्जेंडर में आ रहा है जेंडर, जेंडर से थोड़ा हम रिलेट करेंगे सरेंडर, ठीक है, सरेंडर रिलेट करने का। जब सरेंडर हम करते हैं, जैसे मान लीजिए पुलिस के सामने कोई चोर है या कोई भी किसी को सरेंडर करना है किसी भी बात को लेके, तो वो अपना क्या कर लेता है, सर झुका लेता है, ठीक है। तो सर को नीचे करके कि भाई मैंने सरेंडर कर दिया, अब मेरे बस की तो है नहीं, तो बस सर से हो गया सर्बिया और सरेंडर से हो गया अलेक्जेंडर, ठीक है। तो ये हमें ध्यान रखना है। He has served as a president for two terms. ये दो बार यहाँ के प्रेसिडेंट रहे, फ्रॉम 2014 से 16 और 16 टू 17। 2017 में he was first elected as a country's president और इन्होंने सक्सीड किया तोमिल तोमिस्लव निकोलिक को, ठीक है, ये हमें ध्यान रखना है। और सर्बिया की कैपिटल है बेलग्रेड और सर्बिया की जो करेंसी है वो है सर्बियन दिनार, ये ध्यान रखिएगा। अब हाल फिलहाल कुछ और प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर अपॉइंट हुए हैं। यहाँ पे देखिए गाम्बिया के प्रेसिडेंट अभी हाल ही में अपॉइंट हुए अडामा बेरो। इसके अलावा देखिए प्रेसिडेंट ऑफ उज्बेकिस्तान, तो ये दोबारा से यहाँ पे प्रेसिडेंट पद के लिए इलेक्ट हुए हैं जिनका नाम है शाफकत मिर्जियोवेव। नेक्स्ट देखिए स्वीडन की पहली prime minister, female prime minister appoint हुई है, उनका नाम है मागदलेना एंडरसन। नेक्स्ट है पेट पेट्र फियाला जो कि चेक रिपब्लिक के प्राइम मिनिस्टर अपॉइंट हुए। Next name is Sheikh Sabah Al Khalid Al Sabah, ये कुवैत के नए प्राइम मिनिस्टर बने हैं और फूमियो किशिदा ये जापान के प्राइम मिनिस्टर पद के लिए दोबारा से री इलेक्ट हुए। तो ये हमें ध्यान रखना है कुछ इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स में। अगला क्वेश्चन है देखिए, India has supplied more than two lakh seventy thousand metric ton of petrol and diesel to which country by April 2022 help ease the power crisis in the country amid the country's worst economic crisis in decades. आप सभी को पता है कि इस टाइम पे जो बहुत बुरी हालत चल रही है वो श्रीलंका की चल रही है, जहाँ पे इकोनॉमिक क्राइसिस बहुत तेज़ी से मतलब बढ़ा है और एकदम से वहाँ की हालत बहुत ज़्यादा बेकार हो गई है इस टाइम पे। तो इसमें इंडिया जो है वो इनकी मदद कर रहा है यहाँ पर two lakh seventy thousand metric ton of petrol और डीजल की सप्लाई करके। कौन सी कंट्री तो आप समझ ही गए होंगे भाई किस कंट्री को दिया जा रहा है, ये श्रीलंका को यहाँ पे ये जो हेल्प है वो दिया जा रहा है। इसकी एक कंसाइनमेंट जो है जिसमें thirty six thousand metric ton petrol है और forty thousand metric ton diesel है डीजल है, इसको ऑलरेडी जो है वो श्रीलंका को डिलीवर कर दिया गया है। इसके अलावा देखिए 500 मिलियन डॉलर ऑयल की जो लाइन ऑफ क्रेडिट है ना, उसको श्रीलंका को जो लाइन ऑफ क्रेडिट दी गई है उसी का ही एक पार्ट है ये, जो कि ये जो डीजल और पेट्रोल है जो कि श्रीलंका को भेजा जा रहा है। अगला क्वेश्चन है हमारा, with which country did India conclude a two day bilateral workshop on quantum technologies. तो देखिए क्वेश्चन में पूछा है कि कौन सी कंट्री के साथ इंडिया ने दो दिन का द्विपक्षीय ये कार्यशाला का समापन किया है। तो कौन सी कंट्री हो जाएगी, तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है इजराइल देश के साथ में इसको किया गया था। इसको देखिए डीआरडीओ और जो DRDO industry academia centre of excellence है, साथ ही में आईआईटी दिल्ली, इन्होंने मिलकर इसे ऑर्गेनाइज किया था। इसका क्या उद्देश्य था, देखिए ये जो वर्कशॉप थी ना, ये दो दिन की वर्कशॉप थी, इसका उद्देश्य था कि जो क्वांटम टेक्नोलॉजीज़ होती हैं उनके ऊपर यहाँ पे विचार विमर्श करना, एक तरीके का ये joint quantum technology road map विकसित करना और दोनों देशों के बीच में टेक्नोलॉजी को लेकर जो डेवलपमेंट है उसकी एक योजना बनाना, इस पर्पज़ के साथ इस वर्कशॉप का आयोजन किया गया था। तो इंडिया और इसराइल के बीच में वर्कशॉप हुई थी, यह हमें ध्यान रखना है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, with which country has hosted the clean energy ministerial senior official meeting in 2022। कौन से देश ने स्वच्छ ऊर्जा मंत्री स्तरीय वरिष्ठ अधिकारियों की बैठक की मेजबानी की? तो ये मेजबानी किसकी कंट्री ने करी है, तो राइट आंसर हो जाएगा इंडिया। देखो इसमें क्या किया गया, रिव्यू किया गया है, जो क्लीन एनर्जी पॉलिसीज़ है ना उनको रिव्यू किया गया कि क्या उस पर वर्क चल रहा है, किस तरीके की वो जो पॉलिसीज़ हैं वो चल रही हैं जो कि शुरू की गई थी। तो एक ये रिव्यू मीटिंग थी, इस मीटिंग का एजेंडा एक एजेंडा ये था कि जो सितंबर 2022 में जो upcoming clean energy ministerial meeting है ना, उसका एजेंडा भी तैयार करना कि भाई उस मीटिंग में हम क्या करेंगे, क्या प्लानिंग करेंगे, तो वो पूरा एजेंडा भी तैयार करना, तैयार करने के लिए वर्कशॉप जो है, जो ये मीटिंग हुई है इसमें इसके बारे में भी बात की गई। देखिए कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन की बात करते हैं तो देखिए प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने अभी हाल ही में फिफ्थ बिम्स्टेक समिट हुआ जिसको श्रीलंका ने होस्ट किया था, इसको अटेंड किया भारत की तरफ से। इसके अलावा प्राइम मिनिस्टर मोदी जी और प्राइम मिनिस्टर ऑफ ऑस्ट्रेलिया जो है स्कॉट मॉरिसन, इनके बीच में इंडिया ऑस्ट्रेलिया वर्चुअल समिट हुई थी। इस समिट में देखिए दोनों ने रिव्यू किया था multi faced relationship between the two countries और रीजनल और ग्लोबल डेवलपमेंट्स के ऊपर अपने जो व्यूज़ हैं उनको एक्सचेंज किया। तो ये कुछ और मीटिंग्स हैं, इनके बारे में भी आप लोग ज़रूर ध्यान रखें।
अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स हमारा, which government ministry has partnered with India Post for door to door delivery of parcels. भाई door to door delivery parcels के लिए कौन सी मिनिस्ट्री ने इंडिया पोस्ट के साथ एक साझेदारी करी है? सही आंसर हो जाएगा ministry of railways is the right answer. देखिए ये जो जॉइंट पार्सल प्रोडक्ट होगा ना इंडिया पोस्ट और इंडियन Railway का, इसमें क्या होगा, जो पहला माइल होगा, जो लास्ट माइल की कनेक्टिविटी होगी वो डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट प्रोवाइड करेगा। इसके बीच की जो इंटरमीडिएट कनेक्टिविटी है, स्टेशन से स्टेशन ले जाना, वो Railway के थ्रू होगा। मतलब क्या है, जहाँ से पार्सल जा रहा है Railway तक वो पोस्ट के थ्रू गया, फिर वहाँ से Railway से जहाँ जिस Railway स्टेशन तक जाना है वो गया Railway की हेल्प से, अब वो दूसरे Railway स्टेशन पे पहुँच गया, अब वहाँ से पार्सल को भाई किसी जगह पे पहुँचाना पड़ेगा, वो काम करेगा पोस्ट। तो इस तरीके से ये पूरा का पूरा जो है वो आप कह लो कि एजेंडा है। और ये इस तरीके का ये पहला है जहाँ पे फ्राइट और पार्सल्स को डिलीवरी किया जाएगा रिसीवर के डोर तक, घर तक के दरवाजे तक। इसके अलावा देखिए एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री ने अनाउंस किया था अभी प्रकृति ग्रीन इनिशिएटिव को। नेक्स्ट देखिए मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर जिन्होंने टेम्पल 360 वेबसाइट को लॉन्च किया। Ministry of women and child development के द्वारा स्त्री मनोरक्षक प्रोजेक्ट को लॉन्च किया गया। और मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन ने भाषा सर्टिफिकेट सेल्फी कैंपेन को लॉन्च किया है। तो फ्रेंड्स मैं आपको साथ ही साथ में क्वेश्चन से रिलेटेड एडिशनल फैक्ट भी बताती चलती हूँ, देखिए, ताकि हम जो पुरानी current affairs हैं जो कि हमारा इंपॉर्टेंट भी होता है उसको हम रिवाइज करते चलें। अगला क्वेश्चन है, which agriculture university has signed an MOU with NEC laboratories for early detection of disease in crop. तो फसलों में जो रोग लग जाते हैं उनका पहले ही पता लगाने के लिए कौन सी एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी है जिन्होंने एनईसी लेबोरेटरी के साथ में एक एमओयू साइन किया है? तो इस यूनिवर्सिटी का नाम है तमिलनाडु एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी। क्योंकि देखिए क्या होता है कि एक बार फसलों में वो अगर आप मान लीजिए कोई डिसीज़ लग गया तो वो ख़राब होती चली जाती हैं, तो पहले ही अगर हम उनका पता लगा लेंगे तो उसका हम पहले से ही क्या कर सकते हैं, कोई सोल्यूशन निकाल सकते हैं, उसे एक तरीके से उसको हटा सकते हैं। तो वही करेगा ये। देखिए अर्ली डिटेक्शन, कोई भी डिसीज़ होगा उसके अर्ली डिटेक्शन पता लगाने के लिए समाधान पेश करेगा और इसके लिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और मशीन लर्निंग का यूज़ किया जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, which of the following union minister has launched the digital dashboard for district Ganga committees performance monitoring system. तो कौन से केंद्रीय मंत्री हैं जिन्होंने जिला गंगा समितियों के प्रदर्शन निगरानी प्रणाली के लिए एक डिजिटल डैशबोर्ड लॉन्च किया है? तो जल शक्ति मिनिस्टर गजेंद्र सिंह शेखावत जी के द्वारा इसे लॉन्च किया गया है। अब देखो इसमें क्या होगा, जिला स्तर पर यानी डिस्ट्रिक्ट लेवल पर एक मैकेनिज्म को स्थापित किया जाएगा गंगा रिवर बेसिन के लिए और गंगा जो उसकी या फिर उसकी ट्रिब्यूटरी हो गई, वहाँ पे पोल्यूशन को मैनेजमेंट करना, किस तरीके से हम उसे रोक सकते हैं, लोगों का क्या इसमें पार्टिसिपेशन है, इसको इंश्योर करना। तो इसी के लिए सिस्टम पूरा जो है वो लॉन्च किया गया है। अगला क्वेश्चन है who delivered the keynote address at the India Education Summit 2022? भाई भारत शिक्षा शिखर सम्मेलन 2022 में मुख्य भाषण किसने दिया है? अब देखो एजुकेशन के ऊपर है तो एजुकेशन मिनिस्टर यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे इस, यहाँ इसको इसमें भाषण देंगे, तो इसलिए आपका आंसर रहेगा Dharmendra Pradhan is the right answer. ये जो समिट हुआ है it is a dialogue platform जो कि गूगल और इंडियन एक्सप्रेस के द्वारा एक तरीके से ऑर्गेनाइज किया गया। ये दो दिन का समिट हुआ था जिसमें टेक्नोलॉजी इंटरवेंशन यानी किस तरीके से हम गवर्नमेंट एजुकेशन में टेक्नोलॉजी को यूज़ कर सकते हैं या फिर बच्चों की जो ऑनलाइन क्लासेस होती हैं कैसे उसको सेफ़ क्लास सेफ रख सकते हैं एजुकेशन को, तो इसके ऊपर जो है इस समिट में डिस्कस किया गया था, जिसमें जो की नोट या भाषण दिया वो धर्मेंद्र प्रधान जी ने दिया। इसके अलावा देखिए और कोई न्यूज़ हम देखते हैं यहाँ पे, प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद जी ने आरोग्य वनम को इनॉग्रेट किया राष्ट्रपति भवन में। इसके अलावा ये इंपॉर्टेंट न्यूज़ है काफ़ी ज़्यादा कि हिमाचल प्रदेश का जो चंबा डिस्ट्रिक्ट है, ये हर घर जल वाला जो डिस्ट्रिक्ट है वो कौन सा बना, सौवें नंबर का, हंड्रेड नंबर का। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने स्टैचू ऑफ इक्वालिटी को अनवील किया और minister of state Subhash Sarkar इन्होंने स्वच्छ विद्यालय पुरस्कार को लॉन्च किया है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, in which state the department of animal husbandry has launched a pilot project to implement the one health framework. तो देखिए पशुपालन जो विभाग है उन्होंने वन हेल्थ फ्रेमवर्क को लागू करने के लिए एक पायलट प्रोजेक्ट शुरू किया। अभी स्टार्टिंग में इसको पायलट प्रोजेक्ट की तरह शुरू किया गया है, तो किस राज्य में इसे शुरू किया गया? सही आंसर हो जाएगा उत्तराखंड। तो इसका मेन ऑब्जेक्टिव देखिए ये है कि ये जो पायलट प्रोजेक्ट इम्प्लीमेंटेशन है ना, इसको देखा जाएगा, इससे कि कैसे ये इम्प्लीमेंट हुआ है, इससे सी इसकी इससे सीखा जाएगा कुछ ना कुछ, इसी सीख के आधार पर एक रोड मैप तैयार किया जाएगा, एक वन हेल्थ रोड मैप को तैयार किया जाएगा। क्योंकि देखिए क्या है, पायलट प्रोजेक्ट में देखा भी तो जाएगा ना कि किस तरीके से चीज़ें वर्क कर रही हैं, उसी के आधार पर इस रोड मैप को जो है वो डेवलप किया जाएगा। यहाँ पे बात आई थी देखिए ministry of fisheries animal husbandry की, तो इसके यूनियन मिनिस्टर कौन है, ध्यान रखेंगे परसोत्तम रूपाला। अब फ्रेंड्स बात आती है उत्तराखंड की, तो चीफ मिनिस्टर हैं पुष्कर सिंह धामी और गवर्नर हैं यहाँ पे lieutenant general Gurmeet Singh. Important temples में देखिए बद्रीनाथ टेम्पल, यमुनोत्री टेम्पल जो उत्तरकाशी में है, गंगोत्री टेम्पल भी उत्तरकाशी में है, केदारनाथ टेम्पल, ये सभी इंपॉर्टेंट टेम्पल हैं आपके उत्तराखंड में।
उत्तराखंड में लेक्स की बात करते हैं तो स्केलेटन लेक काफ़ी ज़्यादा पूछा जाता है, जिसको रूपकुंड के नाम से भी जानते हैं, लेकिन स्केलेटन के नाम से ज़्यादा पूछा जाता है एग्जाम में। इसके अलावा देखिए भीमताल, डोडी ताल, नैनीताल, नौकुचिया ताल, ये सभी लेक भी कहाँ पे हैं? उत्तराखंड में। डैम्स की बात करते हैं तो फेमस डैम टिहरी डैम जो कि भागीरथी रिवर पे है, ध्यान रखिएगा। यहाँ पे रामगंगा डैम भी है। नेशनल पार्क की बात करते हैं तो Gangotri, Jim Corbett national park, Nanda Devi national park, Rajaji national park और valley of flower national park, ये सभी आपके हैं उत्तराखंड स्टेट में। तो फ्रेंड ये सारे ही पॉइंट काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन है, कवर स्टेक ने इनमें से किस के साथ में जो है पार्टनरशिप करी है टू ऑफर इंश्योरेंस प्रोडक्ट्स? सही आंसर हो जाएगा आईसीआईसीआई डायरेक्ट। तो कवर स्टेक ने आईसीआईसीआई डायरेक्ट के साथ में पार्टनरशिप करी है जो भी इंश्योरेंस प्रोडक्ट्स होते हैं उनकी पेशकश करने के लिए। अब देखो इसमें क्या होगा, जो आईसीआईसीआई डायरेक्ट्स के कस्टमर्स हैं वो सर्च कर सकते हैं, कस्टमाइज़ करवा सकते हैं, कंपेयर कर सकते हैं जो भी उनके सुटेबल इंश्योरेंस प्लान है, चाहे वो हेल्थ का इंश्योरेंस प्लान हो या मोटर इंश्योरेंस प्लान हो, तो उसकी तुलना भी कर सकते हैं, उसको यहाँ से बाय भी कर सकते हैं। ठीक है, तो काफ़ी अलग-अलग जो इंश्योरेंस प्रोडक्ट्स हैं उनको ऑफर करने के लिए ही ये जो पार्टनरशिप है वो की गई है। अगला क्वेश्चन है, who will be awarded the prestigious Saraswati Samman 2021 for his collection of poems मैं तो यहाँ हूँ। तो ये उनकी पोएम्स का कलेक्शन था जिसका टाइटल है मैं तो यहाँ हूँ। इन, इसके लिए उनको प्रेस्टीजियस सरस्वती सम्मान 2021 से सम्मानित किया गया। इनका नाम है रामदर्श मिश्रा जी, इनका नाम है। तो ध्यान रखेंगे इसके बारे में। देखिए सरस्वती सम्मान की जो स्थापना हुई थी यानी शुरुआत हुई थी 1991 से हुई थी। हर एक साल ये अवार्ड दिया जाता है लिटरेरी वर्क में, यानी ये हर साल किसी न किसी भारतीय नागरिक को भारतीय भाषा में लिखे गए पिछले टेन ईयर्स में जो भी उन्होंने अपना लेखन कार्य किया है उसके लिए उनको सरस्वती सम्मान से सम्मानित किया जाता है। अब अवार्ड्स की बात ही आई है तो कुछ और अवार्ड्स के बारे में भी हम लोग थोड़ा सा रिवाइज़ करते हैं। जैसे देखिए जिशान ए लतीफ़, मैं थोड़े से आपको पुराने रिवाइज़ करवा देती हूँ ताकि हमें वो याद रहें। तो जिशान ए लतीफ़ रामनाथ गोयनका अवार्ड इन्हें मिला था फोटो जर्नलिज्म कैटेगरी में। Prajakta Koli Indian YouTuber and actor हैं, ये इंडिया की पहली यूथ क्लाइमेट चैम्पियन बनी है यूएनडीपी में। सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व जिसको टी एक्स टू अवार्ड मिला है, यहाँ पे वाइल्ड टाइगर्स की पॉपुलेशन डबल हो गई थी उसके लिए। रतन टाटा जी को असम की गवर्नमेंट का highest civilian award Assam Vaibhav से सम्मानित किया गया। तो ये भी अवार्ड्स ध्यान रखिएगा। तो फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। Reserve Bank of India reappointed whom as a managing director and CEO of DCB bank.
सही आंसर हो जाएगा मुराली एम नटराजन। तो इनको डीसीबी बैंक के एम मैनेजिंग डायरेक्टर सीईओ पद पे फिर से अपॉइंट किया गया है। ये मई 2009 में डी डीसीबी बैंक के एमडी और सीईओ के रूप में नियुक्त किए गए थे। डीसीबी बैंक की बात करेगा तो ये private sector schedule commercial bank है जिसको आरबीआई रेगुलेट करता है। 1930 में इसकी स्थापना हुई थी और इसका जो हेडक्वार्टर है वो मुंबई में है। अपॉइंटमेंट से रिलेटेड बात आती है तो देखिए lieutenant governor G A V Reddy ये नए हेड बने हैं डिफेंस इंटेलिजेंस एजेंसी में। ऋतिक रोशन ब्रांड एम्बेसडर बने रमी सर्कल के by games twenty four into seven. Ravi Mittal इनको insolvency and bankruptcy board of India का चेयरमैन बनाया गया और एम जगदीश कुमार ये यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन के चेयरमैन बने। ये इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमारे क्वेश्चन का सिलसिला तो हो जाता है ख़त्म। अब हमारा टाइम आता है रिवीजन का। तो रिवीजन में हमारा देखिए पहला क्वेश्चन है, रिसेंटली अ ट्यूलिप ब्रीड जिसका नाम मैत्री दिया गया in the presence of president Ramnath Kovind by which country symbolise friendship with India. सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स यहाँ पे नीदरलैंड। अगला क्वेश्चन है, भारत ने 2022 के लिए यूनाइटेड नेशन डेमोक्रेसी फंड में कितना अमाउंट जो है वो डोनेट किया है? One lakh fifty thousand U S D. अगला है विच यूनियन मिनिस्टर जिन्होंने एक एनवायरमेंटल अवेयरनेस मैस्कॉट प्रकृति का शुभारंभ किया, तो सही आंसर हो जाएगा भूपेंद्र यादव। कौन से इंस्टीट्यूट ने Delhi board of school education के साथ एक एग्रीमेंट साइन किया है for offering German language course? तो right answer is Goethe Institute. इसके बाद देखिए फोर्ब्स बिलीनियर्स की लिस्ट में टॉप पोजीशन पर इस टाइम पे कौन है? तो एलन मस्क हैं टॉप पोजीशन पर और जेफ बेजोस हैं इसमें सेकंड प्लेस पर। मुकेश अंबानी जो है वो टेंथ प्लेस पर हैं और ये एकमात्र इंडियन है जो कि टॉप टेन में आते हैं। अगला क्वेश्चन है which central armed force police recently conduct the national conference women in uniform and agent of change? तो सही आंसर हो जाएगा आरपीएफ यानी Railway प्रोटेक्शन फोर्स। अगला क्वेश्चन है विच स्टेट गवर्नमेंट जिन्होंने एक प्रोजेक्ट शुरू किया है to set up hobby hubs in the government schools? सही आंसर हो जाएगा यहाँ पे Delhi is the right answer. Next question है डिकोडिंग इंडियन बाबूडॉम, ये बुक किसके द्वारा लिखी गई है? अश्विनी श्रीवास्तव ने इस बुक को लिखा है। इसके बाद देखिए बिरसा मुंडा जनजातीय नायक, इसको यूनियन मिनिस्टर धर्मेंद्र प्रधान जी ने रिलीज़ किया और इस बुक को लिखा है आलोक चक्रवाल ने। नेक्स्ट देखिए ट्विटर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर में अभी हाल ही में कौन शामिल हुए हैं? तो सही आंसर हो जाएगा Elon Musk. Ohio state senate ने प्रेजेंट किया एक citation to whom in recognition of his film the Kashmir Files? तो सही आंसर इज विवेक अग्निहोत्री। तो फ्रेंड्स कल मैंने आप लोगों से पहला क्वेश्चन पूछा था कि जो हैवलॉक आइलैंड है जो कि अंडमान निकोबार में है, इसका नाम चेंज हुआ है, इसका नाम चेंज करके किया गया है स्वराज आइलैंड।
सेकंड क्वेश्चन था कि कौन सी स्टेट गवर्नमेंट ने क्रॉप इंश्योरेंस पोर्टल है मुख्यमंत्री बागवानी बीमा योजना, इसे शुरू किया? तो सही आंसर हो जाएगा हरियाणा, जहां के सीएम है मनोहर लाल खट्टर और गवर्नर है बंडारू दत्तात्रेय। तो फ्रेंड्स बिल्कुल आप सभी ने सही आंसर्स करे हैं। आज का कमेंट है विवेक सिंह एंड प्रदीप दास का। तो फ्रेंड बहुत अच्छा लगता है आप लोगों के कमेंट्स देखिए, तो प्लीज़ आप कमेंट ज़रूर किया करें। आज का पहला क्वेश्चन है कि कौन से स्टेट में जो लोसुंग, जिसे नामसुंग के नाम से भी जानते हैं, इस फेस्टिवल को मनाया गया। और सेकंड क्वेश्चन है कि जो गोल्डन ग्लोब्स 2022 अवार्ड सेरेमनी हुई उसमें बेस्ट फिल्म ड्रामा कैटेगरी का टाइटल किसने जीता है। तो फ्रेंड्स ये दो क्वेश्चन है आप लोगों के लिए। तो आशा करती हूँ कि आज की वीडियो भी आपकी जो रही होगी उसमें आपको सभी कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर समझ आ गए होंगे और आपकी तैयारी भी बहुत अच्छी चल रही होगी। तो फ्रेंड ऐसे ही आप तैयारी करते रहें, मेहनत करते रहें। देखिए जब आप अच्छे से मेहनत करेंगे ना तो आपको सक्सेस होने से कोई नहीं रोक सकता। Thank you so much for watching this video.